हालो एवरीवन मैसेल्फ संदीब गिर्धर जैसा कि आपको पता है हमारा चैप्टर नमबर 9 अक्सरसाइज 9E के क्योस्टन नमबर हमने 10 तक कंप्लीट कर लिये थे इस वीडियो में हम इस अक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्योस्टन एड वट रेट ओफ सिम्पल इंट्रेस्ट विल एस सम ओफ मनी डबल इटसेल्फ इन 20 इयस तो देखो इस क्योस्टन के हमदर हमें क्या बताना है कि 20 इयस में किसी सम का डबल हो जाता है तो वो किस रेट के अकोर्डिंग डबल होगा हमें रेट परसेंट फाइंड करनी है ने तो हमें इसके अंदर principle पता है, ने ही इसका हमें amount पता है, हमें सिर्फ ये पता है कि 20 साल बाद कोई money अपने आपका double हो जाती है, तो वो किस rate percent से double होती है, तो इसके अंदर हम let कर लेते हैं, let at our percent is sum will be double itself, our percent से, तो हम let कर लेंगे, इसके अंदर principle को भी हम let कर लेते हैं, x, तो जो amount है, वो क्या हो जाएगा, double हो जाएगा, double का मुलब 2 से multiply कर देंगे, तो 2x हो जाएगा, और जो time है, वो हमें given at 20 years, और जो rate percent है, वो हमने क्या let किया है, r percent को, हमें अब देखिए, simple interest निकालना है, तो simple interest निकालने का क्या formula होता है, amount minus में principle, और amount किसके equal है, 2x के, और principle किसके equal हम let करके चलें, x के, तो 2x में 7x को subtract करेंगे, तो x रह जाएगा, तो simple interest हमारे पास आगया है, तो अब हमें देखो, r निकालना है, तो r निकालने का क्या formula होता है, simple interest निकालने का क्या formula होता है, simple interest निकालने का क्या formula होता है, तो r को हमने लेट किया, r परसेंट, तो simple interest क्या है, x रूपीज, 100 से multiply कर देंगे, upon में principle किसके equal है, x के, और time जो है, वो क्या है, 20 years, x से x cancel हो जाएगा, 20 से 100 को cut करेंगे, क्या आएगा 4, तो rate जो है, हमारे पास क्या आजाएगी, 4% पर एंटम, तो इस तरह से हमें, इस question का solution है, वो करना है, अब देखिए, इसके बाद, question number 12, तो question number 12 के अंदर, हमें क्या करना है, statement आप देख सकते हो, if rupees 250, amounts to rupees 10, तो देखो ये principle है, 250, और amount कितना हो जाता है, 285, और time जो है, वो किसके equal है, 2 years के, find the rate percent, तो आपको rate percent find करना है, तो rate percent find करने के लिए, आपको पता है, कौन सा formula यूज़ करते हैं, simple interest into may 100, upon may principle into time, but हमारे पास simple interest अभी given नहीं है, तो simple interest का हम कौन सा formula यूज़ कर सकते हैं, find करने के लिए, amount minus principle, और amount किसके equal है, 285 के, और minus में principle किसके equal है, 250 के, इन दोनों को subtract करेंगे, जब हम, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 35 rupees, तो simple interest आगा 35, इस formula में हम put कर देंगे, 35 multiply with 100, upon में principle is 250, और into में time is 2 years, ठीक है, अब 0 से 0 कट हो जाएगा, 5 से कट करेंगे 5, यहाँ 7 आएगा, 2 से इसको कट कर देंगे 5, 5 से इसको कट कर देंगे 7, तो answer क्या आजाएगा, 7% पर एनम, यह हमारा क्या होगा, 8% होगा, अब देखिए इसके बाद, next question, अब देखिए इसके बाद, question number 13 है, mcqs है, the sum of money, that will produce, rupees 1770, as simple interest, in 7 and half years, as 8% at per annum, तो देखिए इसके अंदर, यह हमारे पास, simple interest given है, यह time given है, और यह क्या है, rate of interest है, इन तिनों की help से, हमें sum of money, मतलब principle find करना है, वो क्या होगा, तो अब principle find करने का, हमारे पास क्या formula होता है, simple interest into me, 100 divided by rate into me, time, तो देखिए simple interest, मारे पास क्या है, 1770 into me, 100 divided by rate, rate क्या है, हमारे पास 7 and, rate है, हमारे पास 8, और into me, तो time है, वो क्या है, 7 and 1 by 2, 7 to the 14 plus 1, 15 upon 2, upon वाला 2, उपर आ जाएगा, इस 2 से 8 cancel करेंगे, 4, 4 से हम 100 को cut कर देंगे, क्या आएगा, 25, फिर 5 के table पे cut करेंगे, 5, यहाँ 3 आ जाएगा, अब 3 से हम इसको divide कर देते हैं, तो देखो जब 3 से divide करेंगे, तो क्या आएगा, 3, 5 जा, 15, 2, फिर 3 से divide करेंगे, तो क्या आजाएगा, 9, और फिर 0, यहाँ 0 लेगा, तो 590, तो 590 की अब 5 से multiply करेंगे, 0, 4, 2, तो 2950, तो option नमबर जो A है, वो क्या होगा, correct होगा, अब देखिए, इसके बाद, question number, 14th, 14th क्या statement है, in what time, तो time आपको find करना है, यह principle है, यह amount है, और यह rate है, तो देखो principle हमारे पास है, 1200, amount है, 1344, और जो rate है, वो है 6%, तो time हमीं find करने, time find करने का formula क्या होता है, simple interest multiply with 100, divided by principle multiply with R, तो यहाँ simple interest find करने के लिए, हमें क्या करना होगा, amount में से principle को minus करना है, 1344 में से, 1200 को minus करेंगे, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आजाएगा, 4, 4, 3 में से 2 को subtract करेंगे 1, तो 144, तो simple interest के place पे लिखेंगे, 144 multiply with 100, divided by principle, principle हमारे पास क्या था, 1200 और into में rate क्या है, 6 है, तो देखो, 20 से 20 कर, 12 से इसको cut करेंगे 12, 6 से 12 को cut करेंगे, तो 2 आ जाएगा, तो 2 हमारे पास क्या आया है, years, time है यह, तो इसके अंदर आप देख सकते हो, option number जो C होगा, वो क्या होगा, correct होगा, अब देखिए इसके बाद, next question, अब देखिए, इसके बाद, question number 15, इन हाउ मच टाइम, वुड़ दा, simple interest, ओने सर्टेन सम, बी, 0.125 टाइम्स, दा प्रिंसिपल, एट 10 परसेंट पर एनम, आपको इसके अंदर, क्या find करना है, तो time find करना है, कि कितने समय के अंदर, कोई simple interest, अपने प्रिंसिपल का, 0.125 टाइम्स हो जाएगा, 10 परसेंट पर एनम्स की रेट से, तो आपको time find करना है, तो सबसे पहले, तो हम इसके अंदर time find करने से पहले, देखो time find करने का फॉर्मूला आपको पता है, simple interest इंटू में 100, अपन में principle इंटू में rate, rate हमें पता है 10%, 100 भी हमें पता है, principle हमें नहीं पता है, simple interest हमें नहीं पता, हमें ये पता है, कि simple interest जो है, वो 0.125 परसेंट हो जाता है, मालब सोरी, इतने times हो जाता है principle का, तो सबसे पहले हम let कर लेते है, let principle is equal to rupees x, तो according to statement, जो simple interest है, वो क्या हो जाएगा, 0.125 टाइम्स किसका principle का, principle क्या है x, तो यह हो जाएगा 0.125 x, यह क्या है simple interest, principle क्या है x, इस formula में हम इसे put कर देंगे, simple interest 0.125 x, इंटु में 100, divided by principle is x, and rate of interest is 10, x से x cancel हो जाएगा, अब देखो, इसको without decimal जब करेंगे हम, तो upon में कितनी 0 आ जाएगे, 3, मदलब 1000, और फिर क्या है 10, तो 20 x 20, cut, अब देखिए, यह है 125, और upon में यह क्या है हमारी पास, 100, अब हमें इसको change करना है, 25 से cut कर दो, 25 5 जा, 25 4 जा, इतना years आ गया, इसको लिख सकते हैं, 1 and 1 by 4 years, तो देख सकते हैं, 1 and 1 by 4 years, option number जो A है, वो क्या होगा, correct होगा, अब देखिए, इसके बाद, last question holds, अब देखिए, इसके बाद, question number 16, ए परसन, borrows रूपीज 5 थाउजेंट, फोर 2 years, एड 4 परसेंट पर एनम, simple interest, he lends it to, another person, at 6 and 1 by 4 परसेंट पर एनम, for 2 years, find his gain in the transaction per year, देखो, एक आदमी ने, 5,000 पर उधार लिये हैं, 2 साल के लिए, 4 परसेंट पर एनम की रेट से, फिर वो उसको, another person को दे देता है, 6 and 1 by 4 परसेंट पर एनम की रेट से, 2 साल के लिए, तो बताओ, उसको हर साल कितना gain हुआ, तो अब दे देखिए, हम इसका सबसे पहले क्या करते हैं, principle देखो, क्या है, rupees 5,000, time क्या है, 2 years, rate of interest क्या है, 4 परसेंट पर एनम, तो हम क्या find कर लेंगे, simple interest, simple interest क्या होता है, PRT upon 100, principle is 5000, rate of interest, और ये, इनके हम multiply कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा, 4,288, 5040, 107, 400 rupees, simple interest हमारा, आ जाएगा, तो amount किसके equal हो जाएगा, जिदे हमें amount निकालना है, तो principle, plus में simple interest, तो 5000, plus में 400, तो क्या बन जाएगा, 54, 100 rupees, ये हमारा क्या हो जाएगा, minimum for two years, find his gain in the transaction, तो उसने इस money को कर दिया, तो अज़र को principle तो हमारा वही रहेगा, 5000, जो time है, वो भी same है, two years, और जो rate of interest है, वो है, six and one by four percent, तो देखो, six and four percent को हम क्या लिख सकते हैं, 25 by four percent per annum लिख सकते हैं, तो यहाँ से हमें simple interest निकालना है, तो principle into my rate, और into my time, time हमारे पास two years से, आप उन में hundred, two zero से two zero क्या होगी, cut two से इसको cut करेंगे, two two से इसको cut कर देंगे, 25, 25 को 25 से multiply कर देंगे, six 25 rupees, तो यह हमारे पास simple interest आया है, और इसका जो amount है, वो क्या हो जाएगा, 5000 में हम 625 को क्या कर देंगे, add कर देंगे, तो यह हमारे पास क्या आ गया, 5625, क्या है यह 5625, क्या है यह 5625, amount आया है, तो अब हम पहले वाला जो amount था, वो क्या था, 5400, अब जो amount आया है, वो क्या है, 5625, इसमें से सब्रैक्ट कर देंगे तो देखो हमारे पास, दो साल का, जो, गें है, वह कितना आए है، क्ला टू थाउज्द तू हंड्रेट ट्वंटि फाई ये गें है, कितना, क्ला क्ला टू पर एर का गेन बताने तो इसको 2 से डिवाइड कर देंगे 225 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो 112.50 रूपीज तो इसके अंदर जो option number हमारा ए है वो क्या रहेगा रहेगा अब देखिए इसके बाद last question अब देखिए इसका last question है होट्स 17th question है a sum of rupees 400 amounts to rupees 480 in 4 years what will be it amount to if the rate of interest is increased by 2% कहता है कि एक amount है मारे पास 400 वो increase होके कितना बन जाता है 480 कितने साल में 4 years में तो एक तो पहले हमें rate of interest find करनी है ठीक है rate of interest आने के बाद कहता है कि यदि हम rate of interest को 2% increase कर दें जो पहले है उससे increase कर दे 2% तो amount क्या होगा तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे जो given principle है वो क्या है 400 amount किसके equal given है 480 और हमारे पास time जो है वो किसके equal given है 4 years तो हम इनकी help से क्या find कर लेंगे rate of interest find करेंगे और rate of interest find करने का आपको formula बताई है क्या होता है SI into hundred upon में pay into t तो यहां से सबसे पहले हम simple interest find करेंगे amount minus principle वाले formula से तो amount किसके equal है 480 minus में principle किसके equal है 400 जब हम इसको subtract करेंगे तो जो 80 rupees है यह क्या आया है हमारे पास simple interest तो simple interest 80 rupees है multiply with hundred principle possible हमारे पास किसके equal है 400 के और into में time जो है वो 4 है तो two zero से two zero cut हो जाएगी four से इसको cut करेंगे twenty four से इसको cut करेंगे five तो जो rate of interest है वो क्या ही है हमारे पास five percent per annum if rate of interest is increased by two percent then new rate तो जो नई rate है हो क्या बन जाएगी five plus two is equal to seven percent per annum अब हमें amount निकालना है तो amount निकालने से पहले हम क्या find करेंगे simple interest तो simple interest क्या है पी आर टी अपॉन हंडर्ड principle is four hundred rate of interest जो है अब seven है time वही same four year अपॉन में two zero तो यह cut कर देंगे तो देखो कितना आता है ट्वन्टी एट की four से multiply कर दो वन हंडर्ड ट्वैल रूपीज तो अब हमें जो new amount find करना है जो हमारा answer होगा वो क्या होगा principle प्लस में simple interest is equal to five hundred twelve रूपीज यदि हम rate of interest को two percent increase कर देते हैं तो जो नया amount बनेगा वो क्या होगा five hundred twelve तो इसी क्योंसन के साथ यह हमारी जो अक्सरसाइज वो भी complete होगी है मुझे उम्मीद है कि आपने बहुत अच्छे से इसको सीखा होगा लुट